तो फ़िलहाल मैं कहाँ हूँ आप लोग गैस कीजिए, मैं घर पे हूँ या कहाँ हूँ। तो मैं हूँ अभी जोरहाट आर्मी पब्लिक स्कूल आई हूँ और यहाँ पे मेरा जो कज़न दीदी है उसका बेबी का जो एग्ज़ाम्स है और सीयूईटी एग्ज़ाम है, तो वो एग्ज़ाम देने के लिए आ गई हूँ। और उसका जो भी है आज का जो पूरा व्लॉग्स आप लोग को दिखाऊंगी, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे देखिए इतना सारा डॉग है, मतलब मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छा लगा और मैंने वीडियो क्लिप ले लिया है। तो पूरा व्लॉग्स आप लोग को देखना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, मेरा कज़न दीदी का जो बेबी है उसका पैर फ्रैक्चर हो गया है, पैर टूट गया, इसके वजह से हम अभी आ, उसको लेके एग्ज़ाम देने जा रहे हैं क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। और आज उसका सी यू टी एग्ज़ाम है और अभी चलते चलते भूख लग गया है और हम दोनों को ही भूख लग गया है, तो उसको पहले हम खिला रहे हैं क्योंकि एग्ज़ाम देना है और एग्ज़ाम देते देते छः बज जाएगा शाम के। और एग्ज़ाम हो रहा है जोरहाट के आर्मी पब्लिक स्कूल में और अभी फ़िलहाल हम जा रहे हैं, पहुंचा ही नहीं। तो जाते वक्त हम लोग ने पैटिस वगैरह कुछ ले लिया था रोड में खाने के लिए क्योंकि उसको भूख लग सकता है। तो उसका पैर देखिए पूरा फ्रैक्चर हो गया, मतलब पैर टूट गया था, तो प्लास्टर था, बट अभी एग्ज़ाम्स के लिए प्लास्टर हटा दिया है और अभी फ़िलहाल ठीक ही है। और मैं भी मतलब टूट पड़ी हूँ खाने के लिए। वैसे भी मुझे भूख ज़्यादा लगता है, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा शायद ही भूख लगता है, इसलिए मेरा वज़न भी उतना ही बढ़ गया है जितना बढ़ना चाहिए उससे ज़्यादा बढ़ गया है। तो हम लोग स्कूल पहुंच गए हैं और यहाँ पे जो भी है आ, मास्टर्स है सब लोग अपने डॉग्स को लेके जा रहे हैं। देखिए कितना बड़ा बड़ा, मेरे को डॉगी ऐसे भी बहुत ज़्यादा पसंद है और इन लोग बहुत ज़्यादा बड़ा है एकदम, मतलब दिखने में भी बहुत ज़्यादा क्यूट सा है और शायद इन लोग को ट्रेनिंग देने के लिए लेके गए हैं, बट बहुत ज़्यादा अच्छा लगा देख के। तो मैंने एक वीडियो क्लिप ले लिया है जो कि आप लोग इंजॉय कर सकते हैं। मैंने तो बहुत ज़्यादा इंजॉय किया, इंस्टाग्राम में भी मैंने पोस्ट किया है स्टोरी में। तो डॉग्स देखिए कितना प्यारा है और उन लोग अपने अपने जो भी उन लोग का मास्टर्स है डॉग्स का, उन लोग अपने डॉग को ट्रेन मतलब देने जा जा रहे हैं शायद। और यहाँ पे देखिए कितना ज़्यादा स्टूडेंट्स है और सी यू टी एग्ज़ाम्स के लिए सब लोग आए हुए हैं, बट हम लोग को बहुत ज़्यादा भूख लग गया। तो यहाँ पे देखिए कच्चे चने, वाटरमेलन और यहाँ पे खीरा वगैरह सब कुछ यहाँ पे मतलब रेडी करके रखा है जो कि खा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे एरिया बहुत ज़्यादा अच्छा है, शांत है, एकदम डिसिप्लिन वाला है। तो हम लोग यहाँ पे सारे पेरेंट्स यहाँ पे वेट कर रहे हैं और एग्ज़ाम सेंटर में घुस गए हैं अभी। और अभी बज रहे हैं एक बज रहे हैं और अभी मेरे को हम लोग को छः बजे तक रुकना है क्योंकि छः छः साढ़े छः बजे तक एग्ज़ाम्स चलेंगे। तो हम लोग वेट कर रहे हैं और रुकते रुकते हम लोग का ड्राइवर हम लोग को इंस्ट्रक्शन दे रहे, बोल रहे यहाँ के मतलब यहाँ पास में वो बोल रहे हैं कि आ, मतलब यहाँ पे शॉप्स है, चाय पी सकते हैं, ये पी सकते हैं, वो पी सकते हैं, वो मतलब हम लोग का जो ड्राइवर वो अच्छे से बता रहे हैं, हम लोग को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। तो हम लोग यहाँ पे चाय पी रहे हैं और चाय पीने का मन कर रहा था। तो पास में हम लोग को एक एक आंटी ने चाय बेच रहा था तो हमने वहाँ से चाय पी लिया। और मेरे को सीरियसली बहुत ज़्यादा भूख भी लग रहा था और बातें करने में लग गई हूँ मैं, क्योंकि बातें करने के अलावा टाइम स्पेंड नहीं होगा, टाइम पास भी नहीं होगा, टाइम जाएगा ही नहीं मतलब। क्योंकि बहुत देर तक वेट करना पड़ेगा। और यहाँ पे रह के बहुत अच्छा लग रहा है, पेड़ के एकदम छाँव में है और कार के डिग्गी में मैंने <laughs> अपना जो भी है खाने का सामान निकाल लिया है। और गर्मी में मैं एग खा रही हूँ क्योंकि मेरे को भूख लग रहा है और सुबह के सुबह ही निकल रहा था हम लोग घर से, तो सुबह हम लोग ने कुछ खा के नहीं आया और अभी स्टार्ट कर रही हूँ खाने के लिए। बहुत ज़्यादा मतलब क्या ही बताऊँ, इतना ज़्यादा मोटी हो गई हूँ, बट हाँ ओके फाइन, कुछ वेट बढ़ रहा है, कम भी हो जाएगा जब हम अपना मूव चलाना बंद करेंगे तो वेट भी कम हो जाएगा, <laughs> डोंट वरी। और फ़िलहाल के लिए एंजॉय कर रही हूँ एग्स और सब लोग अपने अपने बातें कर रहे हैं, मैं भी हाँ से हाँ मिला रही हूँ, अच्छा अच्छा ऐसे बोल रही हूँ। और मैं जो एग खा रही हूँ, सब लोग बोल रहे हैं कि खाना चाहिए, शक्ति होता है, तो मैंने बोला हाँ मैं शक्ति के लिए नहीं खा रही हूँ, मेरे को कुछ ना कुछ मन कर रहा है इसलिए खा रही हूँ। तो बॉयल एग्स और यहाँ पे कच्चे चने बहुत ज़्यादा कुछ कुछ यहाँ पे सेल कर रहा था। और यहाँ पे दीदी भी अपना वाटरमेलन के साथ एंजॉय कर रहे हैं, मतलब हम लोग कुछ ना कुछ खा रहे हैं एक्चुअली, उपाय नहीं क्योंकि मेरे को भूख बहुत ज़्यादा भी लग रहा था और आ, मतलब कुछ खाने का मन कर रहा था, तो हम लोग एंजॉय कर रहे हैं। सब लोग अपना अपना गाड़ी यहाँ पे पार्किंग करके, बच्चे अंदर है एग्ज़ाम्स दे रहे हैं और हम लोग यहाँ पे आ, मतलब खाने में लग गए हैं। तो बॉयल एग मैं एंजॉय कर रही हूँ और वहाँ पे दीदी वाटरमेलन एंजॉय कर रहे हैं। और बहुत ज़्यादा मेरे को मन कर रहा था खाने के लिए, इसलिए मैंने इसके ऊपर टूट पड़ा। साथ में थोड़ा सा नमक और नमक मिर्ची ऐसे लगा के दिया है, बहुत ज़्यादा यमी था, बहुत ज़्यादा यमी। और अभी मेरे को अच्छा लग रहा है खा के। तो कुछ ना कुछ खाते रहते हैं और उसका एग्ज़ाम्स है तो इसीलिए सुबह सुबह जल्दी आना पड़ा। हायर सेकेंडरी मतलब ट्वेल्थ देने के बाद सी यू टी एग्ज़ाम देना पड़ता है और रिज़ल्ट बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा आया है, बहुत ज़्यादा बेटर आया है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा आया है। सो इतना ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट और अभी सी यू टी का एग्ज़ाम कैसा होगा। तो दीदी मेरे को बोल रहा था कि वाटरमेलन खा ले, मैंने बोला नहीं नहीं नहीं, मैं अभी अंडे खा रही हूँ, मेरे को अभी वाटरमेलन नहीं खाना है। और इसके बाद मैंने फिर से कुछ लेके आई खाने के लिए, आप लोग देखिए मैं क्या लेके आई हूँ। और आ गई हूँ। सो मैं लेके आ गई हूँ अभी चने, यहाँ पे कच्चे चने और यहाँ पे नींबू निचोड़ के मैं खा रही हूँ, मतलब भूख लग रहा है बस, इसीलिए कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ट्राई कर रही हूँ।
तो हम लोग को छः बजे तक ऐसे ही टाइम मतलब स्पेंड करना है यहाँ पे। साथ में मिर्ची लेके पूरा खा रही हूँ। गर्मी बहुत ज़्यादा है, बहुत, क्योंकि धूप बहुत ही ज़्यादा है आज। और ये देखिए आप लोग ग्राउंड देखिए मतलब ग्राउंड तो है नहीं शायद यहाँ पे, सब लोग पार्किंग करके रखा है। और वैसे भी डिफेंस में बहुत ज़्यादा अच्छे से रखता है मतलब जगह, डिसिप्लिन और पेड़ पौधे भी बहुत ज़्यादा है। सो यहाँ पे आके बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। देखिए कितना बड़ा बड़ा पेड़ मतलब जगह मेरे को बहुत पसंद आ गई एक्चुअली बहुत ज़्यादा शांति है, ठंड है बहुत ज़्यादा। और सब लोग पिकनिक मनाए जैसे वेट कर रहा है पेड़ के नीचे अपना कार्स वगैरह सब कुछ ऐसे रख के। सो हम लोग भी यहाँ पे वेट कर रहे हैं। और इसके बाद फिर से मैं अपनी चने पे उतर गई हूँ। मेरे को चने बहुत ज़्यादा <laughs> पसंद है और मतलब कुछ ना कुछ खाने का मन कर रहा था इसीलिए एक्चुअली चने बोल के तो नहीं। तो आ, मतलब पीछे से देख रही हूँ हाँ यार मैं बहुत ज़्यादा ओवर ही मोटी हो गई हूँ। सो यहाँ पे आ, हम लोग अपना जो भी है आ, खाने का ख़त्म कर दिया है। इसके बाद अभी फिर से मेरा जो फ़ोन आ गया था मतलब एक दीदी का जो है सास में से बात करना चाह रही थी, दीदी मतलब दीदी का दीदी। सो मैं बात कर रही हूँ और वो मेरे को बोल रहे कि मेरे वीडियोस बहुत अच्छे लगते हैं। सो मैंने भी thank you बोला और बहुत दिन के बाद मेरे से बात करना चाहा। सो हम दोनों बात कर रहे हैं, बहुत अच्छा लगा। और यहाँ पे हम लोग का जो भी ड्राइवर है अपना टावल निकाल रहे हैं क्योंकि वहाँ पे बैठेंगे पेड़ के नीचे छाँव में क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी है एक्चुअली। और मैं भी बात कर रही हूँ और पुराने बातें कर रही हूँ, बहुत दिन दिन के बाद हम लोग मतलब कॉल पे बात कर रहे हैं, सो इसीलिए। और वो दीदी बोल रहे हैं कि हमें वीडियो में देख के बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और बोलते हैं कि मैं बहुत बहुत ज़्यादा <laughs> खा सकती हूँ, सो इसी वजह से मेरे को बहुत ज़्यादा हँसी आ रही थी। एक्चुअली जब मैं ईटिंग शो करती हूँ ना, उसके बाद जब लोग रिव्यूज़ देते हैं मेरे को बहुत ज़्यादा मतलब शर्म भी आते हैं, हँसी भी आते हैं, बट हाँ कोई बात नहीं, अच्छे रिव्यूज़ ही देते हैं। सो, ऐसे ही हम लोग ने अपना टाइम स्पेंड कर लिया यहाँ पे और बहुत अच्छा लगा। और अभी थोड़ी देर बाद शाम हो जाएगा, उसके बाद तो एग्ज़ाम से निकल ही जाएँगे। तो ऐसे ही टाइम चलता गया। उसके बाद अभी हम जाएँगे थोड़ा सा बाहर। बाहर मतलब जहाँ एग्ज़ाम चल रहे हैं वहाँ तो नहीं जा सकते क्योंकि वहाँ पे बहुत स्ट्रिक्ट है, मोबाइल निकालने नहीं देते, मोबाइल मोबाइल पे बातें करने नहीं देते हैं, वीडियो करने नहीं देते, कुछ भी नहीं देते हैं। सो वहाँ पे आर्मी पब्लिक स्कूल में बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, कुछ भी हिल-डुल करने नहीं देते हैं। तो मैंने फिर से और एक ट्राई किया, आप लोग सोच सकेंगे मतलब कितना खा रही हूँ, मेरे को खुद से ही हँसी आ रही है, बट क्या करें, मेरे को भूख लग रहा है सीरियसली। अभी दोपहर हो गया, कुछ खाना नहीं खाया, सुबह से खाली पेट, तो इन्हीं सबसे ही अपना टाइम स्पेंड करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे कोई शॉप्स भी नहीं है कि जहाँ से कुछ हम लोग लेके आ सकेंगे।
सिर्फ एक छोटा सा दुकान जहाँ पे चने और एग वगैरह निकाल के रखे थे, बस वही है और कुछ भी नहीं है। तो मैंने एग खा लिया है और बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। मैंने पूरा टाइम खाने में ही निकाल लिया, सो मेरा टाइम भी अच्छे से चले गए हैं। और कहीं मैं घूमने जाती हूँ ना तो मेरे साथ टाइम अच्छे से चले जाते हैं, क्योंकि मैं पूरा आ, मतलब टाइम में खाने में फोकस करती हूँ। इसके बाद ये जगह देखिए, बहुत प्यारा सा जगह है ये। आ, मतलब देखने से अच्छा लग रहा है ना, तो मैंने ये जगह को भी एक अच्छे से एक व्लॉग्स में मतलब अच्छे से एक वीडियो ले लिया है क्लिप। और इसके बाद मैं आ रही हूँ पैदल चल के। मैंने बोला कि दीदी को एक वीडियो बना लेते हैं, तो चलो एक वीडियो शूट कर लो, मैंने ऐसे बोला और सही में बहुत अच्छा लगा। यहाँ पे जगह बहुत प्यारा है एक्चुअली। और इसके बाद हम लोग का पैर का हाल देखिए काला हो गया है, इतना ज़्यादा धूल है। तो दीदी का चप्पल का नीचे वाला जो हिस्सा वो टूट गया, देखिए। आ, मतलब हील्स का नीचे वाला हिस्सा टूट गया है, आ, जो कि बेहाल हो गया। और उपाय नहीं, हम दोनों ऐसे ही वेट कर रहे हैं। और वहाँ पे आ, हो रहा है एग्ज़ाम्स वहाँ पे, तो वहाँ तक जाने नहीं देंगे, यहीं से ही जो भी करना है यहीं से ही होगा। और इसके बाद हम लोग बस वेट कर रहे हैं कर रहे हैं अभी कब होगा एग्ज़ाम। और बस गर्मी हो रहा है, अभी शाम हो गया है, धीरे धीरे अंधेरा हो गया है। और यहाँ पे देखिए इतना बड़ा सा डॉगी, ये भी बहुत ज़्यादा क्यूट सा डॉगी है, मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आ गया ये वाला डॉगी। और अभी फ़िलहाल हम लोग जा रहे हैं, एग्ज़ाम्स ख़त्म हो गया है और अभी घर जा रहे हैं। चार्ज भी नहीं था तो मैं चार्ज दे रही हूँ। इसके बाद हम यहाँ पे आ गए हैं कुछ खाने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा भूख लग रहा था, तो हम लोगों ने कुछ ना कुछ यहाँ पे खाया। और पैकिंग भी करके लेके जा रही हूँ, क्योंकि कार में बैठ बैठ के भी खा के जाना पड़ेगा। हमने बोला ही है खाने के अलावा हम लोग के पास कुछ ऑप्शन ही नहीं है। तो बस वेट कर रही हूँ। मेरा हाल देखिए बेहाल, दिन भर गर्मी में खड़ा होके। और लास्ट में हम लोग ने यहाँ पे रोल्स ले लिया। और गंदे पैर देखिए ही मत, काला हो गया है धूल से, एकदम गंदा वाला शकल हो गया है, मतलब पैर का हाल। सो, आप लोग को ये व्लॉग्स कैसा लगा? अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए। बेबी एग्ज़ाम से निकल के खाने में लग गए बेचारा, उसको बहुत ज़्यादा भूख लग रहे थे। हम लोग ने तो कुछ।